हम आप लोगों के माध्यम से अपनी बात को शीर्ष नेतृत्व तक पहुंचाना चाहते हैं कि मान्यवर 36 बिरादरी का जब सर्वे हमारे साथ है, 36 बिरादरी का जब आपका माहौल हमारे साथ है, सीआईडी की रिपोर्ट हमारे साथ है, आपकी आईबी की रिपोर्ट हमारे साथ है, 5 साल हमने अपना शांतिपूर्ण रखा। पिछली बार हमने ये आप लोगों की मानी थी और आज मेरी जनता जनार्दन ने कहा है अगर किसी कारणवश कोई ऐसी भूल भी होती है तो चुनाव लड़ना है, तो मैं आपको विश्वास देता हूं आप जो कहेंगे मैं वो करूंगा।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव की दस्तक अब बिल्कुल नज़दीक है। चुनाव घोषित हो चुका है और चुनाव की जो तारीख है वो भी बदल चुकी है, यानी कि 1 अक्टूबर के स्थान पर अब हरियाणा में 5 अक्टूबर को चुनाव होना है। चुनाव को लेकर के अगर आप कहें तो इस समय सारा माहौल चुनावी है। आप दिल्ली की तरफ जाएं तो हरियाणा नंबर की गाड़ियां आपको दिख जाएंगी, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हों या कांग्रेस के, इंडियन नेशनल लोकदल के हों या जजपा के या अन्य तमाम पार्टियों के। जैसे जिस पार्टी की ब्योत है, ब्योत का मतलब ये होता है कि जिस पार्टी का दम, वैसे आपको उनके दरबारों पर लोग दिखाई दे जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं, मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं, कृष्ण पाल गुर्जर हैं, राव इंद्रजीत सिंह हैं और तमाम जो भाजपा के बड़े छोटे नेता हैं, उनके निवास के बाहर आपको हरियाणा नंबर की गाड़ियां खड़ी दिखाई देंगी। अगर आप देखें तो फिर कांग्रेस के, चाहे वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी हैं, चाहे वो कांग्रेस का कार्यालय है, चाहे वो कुमारी सैलजा का निवास है, चाहे रणदीप सिंह सुरजेवाला का निवास है, वहां पर भी आपको हरियाणा नंबर की गाड़ियां दिखाई देंगी। यानी कि तमाम वो लोग होंगे जो अपनी राजनीतिक चमकाने के लिए, अपनी टिकट के लिए, यानी कि टिकट की टकटकी जो लगी हुई है उसको दूर करने के लिए, टिकट का अपनी गारंटी लेने के लिए वो इन दरबारों में हाजिरी दे रहे हैं, चाहे वो भाजपा के नेता हैं, चाहे वो कांग्रेस के नेता हैं। और फिर जो इंडियन नेशनल लोकदल या जेजेपी या जो और अन्य पार्टियों के नेता हैं वो भी अपनी जुगत भिड़ा रहे हैं। इन सबके बीच में एक पॉलिटिक्स होती है, उसको कहा जाता है प्रेशर पॉलिटिक्स। और राजनीति के अंदर प्रेशर पॉलिटिक्स का एक अलग ही महत्व है, अलग ही स्थान है, अलग दर्जा है उसका। और ये प्रेशर पॉलिटिक्स आज फरीदाबाद लोकसभा के पृथला विधानसभा में भी थी। पृथला विधानसभा के पूर्व विधायक हैं tekchand sharma. 2014 में बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर चुनाव जीते थे।
हाथी पर बैठकर चुनाव जीते थे, लेकिन बाद में कमल थाम लिया था। हाथी और कमल यानी कि दोनों का लक्ष्मी जी से नज़दीक का रिश्ता है। आप लक्ष्मी जी की प्रतिमा अगर देखें, लक्ष्मी जी का चित्र देखें तो आपको उनके बगल में हाथी भी दिखाई देंगे, गजानन भी दिखाई देंगे, तो हाथ में उनके कमल भी दिखाई देता है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसका आप कहीं अन्यथा ना जोड़ें, क्योंकि ये दोनों लक्ष्मी जी के प्रतीक हैं, लक्ष्मी जी से जुड़े हुए हैं। और tekchand sharma चुनाव बसपा से जीतने के बाद भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े दिखाई दिए पूरे चुनाव में, क्योंकि राज लक्ष्मी भाजपा की तरफ थी, राज भाजपा का था, शासन हरियाणा में भाजपा का था। tekchand sharma जी ने 2014 से 2019 तक भाजपा को समर्थन दिया। prithla के अंदर विकास की गंगा भी खूब बही, काम भी खूब हुए। 2019 में उनको भाजपा ने, वो बीजेपी में ज्वाइन हो गए और उनको भाजपा ने टिकट नहीं दिया। भाजपा ने टिकट नहीं दिया तो tekchand sharma ने चुनाव भी नहीं लड़ा, चुनाव से किनारा कर लिया। अब 2024 है, 2024 के चुनाव के लिए tekchand sharma की पूरी तैयारी है। आज tekchand sharma ने अपने कार्यालय पर, जो उनका prithla का जो विधानसभा क्षेत्र का कार्यालय है, सीकरी उनका मुख्यालय है, वहां पर उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं का सम्मेलन किया। कार्यकर्ता सम्मेलन में बड़ा लाव लश्कर था, कार्यकर्ताओं की बड़ी भीड़ थी, हजारों की संख्या में लोग मौजूद थे। पहले तो मैं आपको वो सुनवाता हूं कि tekchand sharma ने क्या कहा।
मेरे को तीन दिन में ऐसे ऐसे लोगों ने फोन किए हैं जो मेरे से दो दो तीन तीन साल से बात नहीं हो रही थी, कोई नाराजगी थी, बाकी उनकी आत्मा ने ऐसा झकझोरा मेरे को, कहने लगे बाद में हो जाएंगी, इलाके की लड़ाई पहले है, और tekchand sharma हमारी तो नीति और नियत तेरे साथ है, चाहे कुछ भी हो, आपने चुनाव जरूर लड़ना।
Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma.
आज भारतीय जनता पार्टी को भी, शीर्ष नेतृत्व को आपने एक जो पहचान देनी थी, मैं उनसे भी अनुरोध करना चाहता हूं कि इस जनता जनार्दन के भावनाओं को ध्यान में रखते हुए आप निर्णय लें। आप, मैं यहां कोई आपको फोन पे ही बुलाया है मैंने, और वो भी मैसेज दे करके। अगर महीना दस पंद्रह दिन का टाइम होता तो इससे दस गुनी भीड़ होती। मेरे बुजुर्गवारों, नौजवान साथियों, मेरे को आप मार्गदर्शन करो कि मैंने किस तरीके से आगे की, चलो यहां तक तो मैंने बता दिया कि अगर परसों परले दिन जिस दिन भी है भारतीय जनता पार्टी की टिकट होती है और नहीं भी होती है तो उसके बारे में भी निर्णय आप बताएं मेरे को। बाकी जब तक पार्टी का डिसीजन नहीं होता है तब तक मैं तो आपसे हाथ जोड़ करके अपील करना चाहता हूं, तब तक आप अपनी शांति बनाए रखें, मजबूती के साथ इलाके में लड़ें। और बाकी रूपरेखा की बात है, आगे चल के हमें चुनाव लड़ना है। हमने किसी भाई के घर में जाकर के पैर भी पकड़ने हैं, माहौल भी बनाना है और जैसे आप दिशा निर्देश देते हो वैसे करना है। मैं तो आज आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, क्या अगर भारतीय जनता पार्टी चुनाव में टिकट नहीं दे तो आपका क्या निर्णय है?
साथ है, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। शर्मा जीतेगा, tekchand sharma जीतेगा।
आज इन बच्चों ने कोई कहा है, क्या वाकई आप सभी भाई इस चीज का आशीर्वाद देना चाहते हो तो दोनों हाथ खड़े करके।
Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma, Pandit Tek Chand Sharma जीतेगा भाई, जीतेगा, जीतेगा भाई, जीतेगा, जीतेगा भाई, जीतेगा। तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं।
अभी मेरे एक बुजुर्ग ने एक इतनी बड़ी बात कही, धर्मवीर मास्टर जी बोल रहे थे और उनके जज्बातों को देखते हुए मेरे को ये समझ में नहीं आया मैं उन्हें कैसे रोकूं। बाकी जब उन्होंने कहा तो अब मेरे को भी लगता है सरफरोशी की तमन्ना, देखना है जोश कितना।
बाजू है कातिल में है।
मेरे साथियों, आप निश्चिंत रहिए, पार्टी का सम्मान करते हैं, शीर्ष नेतृत्व से आग्रह करते हैं, कोई धमकी नहीं दे रहे। जब 14 से 24 तक हमने जिस पार्टी में सेवा की है, उनका दायित्व भी बनता है कि इस इलाके की जनता को वो ध्यान में रखें।
अगर किसी कारणवश ये धमकी नहीं है, ये हमारी हाथ जोड़ करके अपील है। हम आप लोगों के माध्यम से अपनी बात को शीर्ष नेतृत्व तक पहुंचाना चाहते हैं कि मान्यवर 36 बिरादरी का जब सर्वे हमारे साथ है, 36 बिरादरी का जब आपका माहौल हमारे साथ है, सीआईडी की रिपोर्ट हमारे साथ है, आपकी आईबी की रिपोर्ट हमारे साथ है, 5 साल हमने अपना शांतिपूर्ण रखा। पिछली बार हमने ये आप लोगों की मानी थी और आज मेरी जनता जनार्दन ने कहा है अगर किसी कारणवश कोई ऐसी भूल भी होती है तो चुनाव लड़ना है तो मैं आपको विश्वास देता हूं, आप जो कहेंगे मैं वो करूंगा। आप लोग इतनी भारी तादाद में यहां पे आए हो, इतने यहां भारी तादाद में आए हो, इससे भी आधे आदमी बाहर खड़े हुए हैं। आज यहां एक चीज का तो निर्णय हो चुका है कि prithla विधानसभा क्षेत्र में 24 से 29 तक आपका विधायक बनेगा, चाहे कोई भी हो।
तो tekchand sharma ने यह कहा कि 2019 का चुनाव उन्होंने नहीं लड़ा था, उन्होंने पार्टी की सेवा की, 10 साल से वो भाजपा की सेवा कर रहे हैं। और tekchand sharma कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी से उनको उम्मीद है कि पार्टी उनकी बात मानेगी, लेकिन साथ ही ये कहा कि ये चुनाव जनता जनार्दन का चुनाव है, जनता जो उनको आदेश देगी उसको वो मानेंगे। और जनता ने वहां उनसे कहा tekchand sharma से कि tekchand sharma जी आप चुनाव लड़िए, आप चुनाव लड़िए, हम आपके साथ हैं। आपने 2019 का चुनाव भी स्किप किया, आपको वो भी लड़ना चाहिए था। मैं आपको बताता चलूं कि अभी हाल ही में अभी भाजपा की कोई लिस्ट जारी नहीं हुई है, चुनाव में प्रत्याशी कौन होगा ये पता नहीं है अभी, लेकिन एक सूची हवा में तैर रही थी। कुछ नाम सोशल मीडिया के, मीडिया के या अलग-अलग वेबसाइट्स के, पोर्टल्स के then जो होती हैं उनमें नाम चल रहा था पृथला विधानसभा के लिए। tekchand sharma दावेदार हैं, लेकिन नाम चल रहा था वहां पर कहीं दीपक डागर का, कहीं नैनपाल रावत का, कहीं tekchand sharma का। भाजपा के कुछ राजनीतिक सूत्रों ने कह दिया कि दीपक डागर का नाम सबसे ऊपर है। tekchand sharma जी की भ्रुकुटी तन गई उसमें, और वो वाजिब है कि जिस व्यक्ति ने सेक्रीफाइस किया हो, समझौता किया हो 5 साल तक, और फिर अगला चुनाव आ गया हो, क्योंकि राजनेताओं के लिए चुनाव मस्ट होता है। tekchand sharma ने जो चुनाव लड़े हैं, 2009 का चुनाव लड़ा पृथला विधानसभा से, उसको हार गए थे बसपा के टिकट पर।
tekchand sharma ने उसके बाद 2014 का चुनाव दूसरा लड़ा, उसको वो जीत गए। 2019 का चुनाव उन्होंने छोड़ दिया, चुनाव नहीं लड़ा। अब 2024 के चुनाव को लेकर के चाहे उनके समर्थक हैं, कार्यकर्ता हैं, उनके मिलने जुलने वाले जो भी लोग हैं, उनका प्रेशर भी है कि आप चुनाव लड़िए। और आज वो कार्यकर्ता सम्मेलन में दिखा, कार्यकर्ता सम्मेलन में कार्यकर्ताओं ने उनसे कहा कि अगर आप चुनाव मैदान में नहीं उतरेंगे तो फिर इस राजनीति से आप दूर हो जाएंगे धीरे धीरे। और उस प्रेशर के सामने मैं अगर ये कहूं कि tekchand sharma ने ये कह दिया कि जो आप फैसला करेंगे वो मुझे मंजूर है, यानी कि एक प्रकार से तो जनता जनार्दन का निर्देश, आदेश और फैसला, और दूसरा फैसला tekchand sharma ने इशारों इशारों में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं तक पहुंचा दिया। कह दिया भाई पिछली बार तो आपने कहा था तो मैं मान गया, चुनाव में लड़ा नहीं और आपके कैंडिडेट्स की मदद की। दीपक मंगला के चुनाव प्रचार में मुझे कई बार tekchand sharma पलवल में दिखते थे। prithla में उन्होंने काम कितना किया नहीं किया मुझे पता नहीं, लेकिन वो पलवल में कई सभाओं में मैंने देखा उनको। और कृष्णपाल गुर्जर का जो अभी हाल ही का चुनाव हुआ लोकसभा का, उसके अंदर भी वो दिखाई दिए। और इसको लेकर के ही आप कह सकते हैं कि tekchand sharma ने भारतीय जनता पार्टी के आला कमान को, भाजपा के नेताओं को ये चुनौती, चेतावनी या उनको इंगित कर दिया कि मुझे इग्नोर करना आसान नहीं है। अगर आप मुझे इग्नोर करेंगे तो फिर मैं जनता का फैसला मानूंगा। और जनता ने उनसे कह दिया कि आप चुनाव लड़िए। अब बड़ी बात यह आ जाती है दोस्तों कि क्या prithla विधानसभा चुनाव के लिए आपको ध्यान होगा, आप मेरा एक वीडियो देखें अगर, तो मैंने कहा था कि ये तीन धुरंधर आपको चुनाव मैदान में दिखाई देंगे, टिकट मिले या ना मिले। वो तीन धुरंधर थे, उनमें tekchand sharma का एक नाम था, दूसरा नाम था रघुवीर सिंह तेवतिया, कांग्रेस के दावेदार हैं, कांग्रेस की दावेदारी कर रहे हैं। तीसरे धुरंधर नैनपाल रावत आजकल निर्दलीय विधायक हैं। तो tekchand sharma जी का तो ऐलान हो गया, ऐलान तो नैनपाल का भी पहले है। नैनपाल रावत भी कह चुके हैं कि भाजपा से दावेदारी कर रहे हैं, नहीं मिलेगी तो चुनाव मैदान में होंगे, चाहे वो, क्योंकि पिछला चुनाव तो हवाई जहाज पे उड़कर पहुंचे थे, वो निर्दलीय बने थे, तो नैनपाल ने भी कह रखा है। अब औपचारिक घोषणा आज अगर माने तो अब tekchand sharma की हो गई, और उन्होंने कहा कि अगर पार्टी आला कमान ने उनको नज़रअंदाज किया, उन्हें इग्नोर किया, तो फिर वो अगली तैयारी में तैयार हैं जनता के निर्देश पर। और जनता ने उनको बता ही दिया कि आप चुनाव लड़िए। वैसे आपको क्या लगता है, खासकर जो हमारे फरीदाबाद, पलवल और prithla विधानसभा क्षेत्र के सुधी दर्शक हैं, अगर tekchand sharma को भारतीय जनता पार्टी का टिकट नहीं मिलता तो क्या वो वाकई चुनाव मैदान में होंगे? आपको क्या लगता है कि अगर tekchand sharma चुनाव मैदान में होंगे तो फिर यहाँ का चुनावी मुकाबला कैसा होगा, चुनावी समर कैसा होगा? और आपसे सबसे प्रमुख सवाल कि अब की बार क्या prithla में कमल खिल सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।